राम राम दोस्तों, लीजिए मैं फिर से हाजिर हूँ एक और रेसिपी के साथ। आज मैं लेकर आई हूँ आम का मुरब्बा। आम का मौसम है और मुरब्बा ना बनाए, ये तो आम के साथ बहुत नाइंसाफ़ी होगी। तो चलिए बनाते हैं आम का मुरब्बा। इसके लिए सबसे पहले मैंने ले लिया है दो बड़े साइज़ के मोटू मोटू से आम। अब मेरे हस्बैंड को इतने मोटे मोटे आम ही लाने थे तो अब मैं क्या कर सकती हूँ, मुझे तो इन्हीं का ही बनाना पड़ेगा ना। कितना छीलने में मुझे ताकत लगानी पड़ रही है, मैं आपको बता नहीं सकती। अब मैंने खूब ताकत लगाकर इनको छील लिया है और अब मैं ऊपर से जो इसकी डंडी है वो भी नाइफ़ की हेल्प से उतार रही हूँ। देख सकते हैं आप मैं कितनी ताकत लगा रही हूँ इसको छीलने में। आप अगर छोटे साइज़ के लेंगे तो उसमें इतना ज़ोर नहीं लगेगा, ये कुछ ज़्यादा ही गोलू मोलू और टाइट से आम है। इसको मैंने आप पीसेस में काट लेना है। जितने बड़े बड़े पीसेस कट पाएंगे, एक बार तो मोटे मोटे निकाल लूँगी। इतना निकाल लेंगे कि गुठली अलग हो जाए, उसे हम हटा देंगे और सारे पीसेस अपने इस्तेमाल के लिए हम एक साइड में रख लेंगे। ये देखिए सारे पीसेस मेरे निकल चुके हैं। अब मैं इनको लंबा लंबा कट कर लूँगी। मैं पीसेस को थोड़ा थिक ही रखूँगी क्योंकि हमें थोड़ा सा टेक्सचर ऐसा ही पसंद है कि थोड़ा सा तो सॉलिड रहे, ऐसा नहीं कि घुल ही जाए बिल्कुल। ये मैंने अपने हिसाब से काट लिए हैं, आप अपने हिसाब से काट लीजिए। अब हम इसको एक पतीले में डाल देंगे। भारी तले वाला पतीला लिया है, पानी ऊपर तक डाल दिया है कि सारे आम उसमें डिप हो जाएं और बॉईल होने के लिए रख दिया है तेज गैस पर। एक बॉईल आ गया है। अब हम इसको अच्छे से हिला लेंगे और ऊपर नीचे कर लेंगे। ऊपर वाले पीस नीचे चले जाएंगे, नीचे वाले ऊपर आ जाएंगे ताकि ये अच्छे से कुक हो सके। अब इसे बॉईल होते हुए चार पाँच मिनट हो चुके हैं। एक बार मैं चेक कर लेती हूँ कि ये कितना कुक हुए हैं। हम नाइफ़ की हेल्प से इसको चेक कर लेंगे। मुझे कोई पीस सॉफ्ट लग रहा है और कोई नहीं लग रहा है, इसलिए मैं इसको एक दो मिनट के लिए और कुक करूँगी। आप अपने आम के अकॉर्डिंग बीच-बीच में चेक करते रहें। कुछ आम ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, तीन चार मिनट में ही पक जाते हैं अच्छे से। अब ये सात आठ मिनट हो गए हैं। अभी देखिए नाइफ़ बहुत आराम से अंदर जा रहा है, ये बहुत अच्छे से पक चुके हैं और अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको छान लेंगे। बिल्कुल अच्छे से छान लिया है, सारा पानी निकाल कर गरम गरम ही मैंने इसको एक कंटेनर में डाल लिया है। अब इसके ऊपर हम चीनी डाल देंगे। चीनी हमने उतनी ली है जितने ये बॉयल होने के बाद मेरे मैंगो पीसेस थे। मैंने एक बर्तन में उनको नाप लिया और उसी बर्तन में नाप कर मैंने बराबर चीनी ले ली है। क्योंकि ये कच्चे और खट्टे आम हैं तो इसमें कम चीनी रहेगी तो इसमें खटास ज़्यादा महसूस होगी, इसलिए चीनी बराबर ही लें। अब मैंने इसको आधे घंटे के लिए छोड़ दिया था। आधे घंटे में काफ़ी चीनी घुल चुकी है। अब हम इसे गैस पर रख देंगे। आप आधा घंटा ना छोड़ना चाहें तो कोई बात नहीं, आप डायरेक्ट भी गैस पर रख सकते हैं। मुझे कुछ काम करना था तो मैंने चीनी डालकर आधे घंटे के लिए रख दिया था कि थोड़ी तो चीनी मेल्ट होती होगी। अब हम इसको हिलाते रहेंगे बीच-बीच में, चीनी हमारी मेल्ट होती रहेगी। ये मैंने डाल दी है पाँच छः छोटी इलायची ताकि इसमें बढ़िया सा फ्लेवर आ जाए। इसमें बहुत अच्छे से बॉयल आ चुका है, पाँच छः मिनट हो गए हैं पकते हुए। हम देख लेंगे हमारी चाशनी तैयार हुई है कि नहीं। हमें एक तार की चाशनी बनानी है। हम थोड़ी सी चाशनी अपनी फिंगर पर ले लेंगे, ठंडी करके डालिएगा फिंगर पर, ऐसा नहीं कि फिंगर ही जला बैठे। ये देखिए, चेक कर रहे हैं, अभी नहीं बनी है तो और दो चार मिनट कुक होने देंगे। अब मैंने इसमें डाल दिया है नींबू का रस। नींबू का रस डाल के अच्छे से हिला लेंगे और चाशनी मेरी तैयार हो चुकी है। मैंने बीच में चेक कर लिया था दोबारा, वो क्लिपिंग मेरी मिस हो गई है। एक तार की चाशनी हमें बनानी है और अब ये बिल्कुल तैयार है। गैस बंद कर देंगे हम, ढककर रख देंगे पूरी रात और सुबह हम इसे सर्व कर लेंगे खाने के लिए। Thanks for watching my dear friends.